नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबकी KVS Exam के लिए NCERT math लेकर आई हूँ। जैसे कि आप सभी को पता है, अभी KVS के डिपार्टमेंटल एग्जाम हुए थे, उसमें बहुत सारी चीज़ें NCERT से रखी गई थी। तो आज हम वन से फिफ्थ तक के NCERT को कवर करेंगे। ऐसी बहुत सारी चीज़ें होंगी जो ईजी हैं, लेकिन आप क्या करते हैं, पेपर टाइम में गलत कर देते हैं या कुछ चीज़ें आपकी NCERT में दी हुई हैं। मैंने सिर्फ उन्हीं चीज़ों को लिया है जो आपके KVS ने आपको सिलेबस दिया है, उनसे रिलेटेड जो पॉइंट है। ओके, इसी के तरीके में आपको हिंदी की NCERT भी कवर करा दूंगी। ईवीएस NCERT की पीडीएफ बन चुकी है, बस थोड़ा सा काम चल रहा है, उसके बाद मैं ईवीएस NCERT भी कवर कर दूंगी। इसके साथ साथ आप सबके KVS Exam के लिए अंडरस्टैंडिंग द लर्नर वाली टॉपिक कंप्लीट हो चुकी है, मैनेजमेंट वाली क्लासेस चल रही हैं, कुछ क्लासेस बाकी है वो कंप्लीट हो जाएगी। इसके अलावा बहुत जल्द मैं आपको प्रैक्टिस भी स्टार्ट कर दूंगी। बस हर हाल में मेहनत करनी और KVS Exam में बहुत अच्छे नंबर लाने हैं। ओके, तो चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट के साथ। कर ले सैर दुनिया की ओ गालिब, फिर जिंदगानी कहाँ रह गई जिंदगानी अगर तो फिर नौजवानी कहाँ। अभी मौका है, जितनी आप मेहनत कर सकते हो ना कर लो, क्योंकि जिस दिन आपका एग्जाम हो गया ना, आपका मन भी करेगा कि लाओ अब पढ़ लें, अब पढ़ लें, कोई फ़ायदा नहीं होगा, तब तो एग्जाम हो चुका होगा। और नींद पूरी हो ना हो, मेहनत जरूर करिए और सपने पूरे करने चाहिए। स्टार्ट करें। हमारा पहला टॉपिक है मापन, क्योंकि मापन टॉपिक आपके सिलेबस में भी दिया गया है। तो मापन में जैसे ये दिया हुआ है, मेरी मेज बलिष्ठ लंबी है, तो बलिष्ठ, बलिष्ठ क्या होती है, मापन की ही एक इकाई होती है। कई बार आपको बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है बलिष्ठ होता क्या है। बलिष्ठ भी मापन की एक इकाई होती है। और भी विभिन्न प्रकार के मापन करते हैं, जैसे मिली सेंटीमीटर, डेसीमीटर, ये सब क्या मापन की इकाई है। किलोग्राम, कुंतल, टन, ये सब मापन की इकाइयाँ हैं। ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। मैं आपको सिर्फ ये आइडिया दूंगी किस तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और NCERT में कौन-कौन से फार्मूलेज दिए हुए हैं। जैसे क्या हो सकता है आपको पता होना चाहिए, milli, centi, decimetre, deca, hecto, kilometre, ये वाला आपको फार्मूला एकदम रटा होना चाहिए। Milli, centi, decimetre, deca, hecto, kilometre, अगर ना पता हो तो लिख लीजिएगा। क्लियर हो गया। इसके अलावा आपके NCERT में क्या है, टाइम है। अब टाइम का भी मापन करना होगा। अब टाइम में मापन कैसे करना होगा, अब जैसे आपको क्या देता है, इस तरह के क्वेश्चन कैसे पूछेगा। एक व्यक्ति है, वो क्या हुआ, कानपुर से छः बज के तीस मिनट पे चला, सुबह के छः बज के तीस मिनट पर चला। कितने तारीख को चला, तीन जनवरी को चला, और वह दिल्ली कब पहुंचा, दिल्ली पहुंचा पाँच जनवरी को शाम के पाँच बज के चालीस मिनट पर। तो अब आपसे पूछ सकता है कि बताइए यात्रा में कुल कितने समय लगा, तो आप इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो अगर आपको इसके पूरे मेजरमेंट नहीं पता होंगे तो आप नहीं कर पाएंगे। ये जैसे क्वेश्चन पूछ लेता है, एक ट्रेन हर पंद्रह मिनट में छूटती है। जब व्यक्ति ने पूछा तो उस वक्त उसने कहा कि अगली ट्रेन अब छः बज के चालीस मिनट पर आएगी और आप ट्रेन पहुंचने से पंद्रह मिनट लेट थे, तो बताइए और ट्रेन कितने समय पहुंची। इस तरीके से क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन की पीडीएफ बनाकर मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया है। ओके, तो एक आइडिया बता रही हूँ किस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है। अब चलिए मापन के कुछ इंपॉर्टेंट इकाइयाँ लिख लीजिए। Milli, centi, deci, metre, deca, hecto, kilogram, ये वाला तो आपने लिख लिया होगा। ओके, जैसे एक किलोमीटर में कितना होता है, तो एक किलोमीटर में आपका एक हज़ार मीटर होता है, नोट डाउन कर लीजिएगा। एक मीटर में कितने मीटर होते हैं, तो एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। आपसे पूछ सकता है इस तरह से क्वेश्चन। इसके अलावा पूछ सकते हैं एक रुपए में कितने पैसा होते हैं, एक रुपए में हंड्रेड पैसे होते हैं। अच्छा, पच्चीस पैसे को क्या बोलते हैं, पच्चीस पैसों को हम चवन्नी बोलते हैं। पचास पैसे को क्या बोलते हैं, अठन्नी बोलते हैं। अब जैसे आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि दो रुपये साठ पैसे में एक रुपया सत्तर पैसा घटाइए, तो अब एक रुपया सत्तर पैसा कैसे घटाएंगे, अब इससे आपको लेना पड़ेगा। और जब भी हम कुछ घटाएंगे जोड़ेंगे तो सेम इकाइयाँ होना चाहिए। जैसे घंटे को घंटे से ही जोड़ेंगे, सेकंड को सेकंड से ही जोड़ेंगे घटाएंगे, मिनट को मिनट से ही जोड़ेंगे घटाएंगे, ध्यान रखिएगा। ये सारी चीज़ें आपको अभी पता होंगी, लेकिन आगे जैसे हम बढ़ेंगे तो बहुत सारी चीज़ें होंगी, हंड्रेड परसेंट आपको नहीं पता होंगी, और ये सारी चीज़ें ना इंटरव्यू में बहुत हेल्प करेंगी। अब जैसे आप बताइए हमारे दैनिक जीवन में कोण का क्या प्रयोग होता है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। आपके एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ हो, ऐसे क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में भी पूछ सकता है। क्या जब हम कोई डांस करते हैं, किसी डांस, ऐसा डांस है जिसमें हम रेखाओं को और एंगल का प्रयोग करते हैं, वो कहाँ का डांस है, कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। अब आप मापन टॉपिक समझ गए किस तरह से क्वेश्चन आ सकता है। जैसे एक वृत्त है, अब वृत्त क्या करेगा, एक पूरा चक्कर घूमेगा, तो एक पूरा चक्कर घूमने कितने एंगल बनाएगा, थ्री सिक्सटी का एंगल बनाएगा। जैसे आपका क्या होता है, कोऑर्डिनेट होता है। अब इस कोऑर्डिनेट में क्या होता है, कैसे डिवाइड करते हैं, इस तरीके से क्वेश्चन पूछता है। नाइन्टी एंगल घूमेगा तो क्या होगा, नाइन्टी से ज़्यादा जाएगा तो किस तरीके होगा। अब जैसे ये आपका कोऑर्डिनेट है, ठीक है। अब आपको ये कोऑर्डिनेट यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे कितना है जीरो, और जीरो से यहाँ से यहाँ तक जा रहा है कितना होता है नाइन्टी डिग्री, नाइन्टी से और नाइन्टी से यहाँ आया एक सौ अस्सी डिग्री हो गया, एक सौ अस्सी से इधर आ गया आपका कितना हो गया दो सौ सत्तर डिग्री हो गया। अब दो सौ सत्तर से यहाँ गया, अब कितना होगा तीन सौ साठ डिग्री। अब इससे रिलेटेड एंगल आपसे पूछ लेता है, जैसे कि पूछ सकता है।
कि समकोण क्या होते हैं? जिस कोण का मान 90 डिग्री होता है वो कैसा कोण होता है? समकोण। 90 डिग्री से जो कम होते हैं वो कैसे होते हैं? न्यून कोण होते हैं। सरल कोण क्या होता है? सरल कोण होता है जिस कोण का मान 180 डिग्री हो क्या होता है? सरल कोण होता है। इसके अलावा पूछ सकता है कि आपका अधिक कोण क्या होता है? अधिक कोण वह कोण होता है जिसका मान 90 डिग्री से तो ज़्यादा होगा, लेकिन क्या होगा? 180 डिग्री से कम होगा। वो कोण कैसा होता है? आपका अधिक कोण होता है। बृहद कोण क्या होता है? बृहद कोण से तात्पर्य उस कोण से होता है जिसका मान 180 डिग्री से अधिक होता है। क्लियर हो गए? ये सारी चीज़ें आपने पढ़ी होंगी, लेकिन फिर भी मैं एक आइडिया बता रही हूँ कि ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है। ओके, तो मापन टॉपिक आपको समझ में आया किस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकते हैं और किस लेवल पे पूछे जा सकते हैं। अब जैसे आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि भाई एक मील में कितने किलोमीटर होते हैं, तो एक मील में आपके 1.61 किलोमीटर होते हैं। इस तरीके से डायरेक्ट नहीं पूछेगा, इससे जुड़े क्वेश्चन बना के पूछेगा किस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है और किस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं। ये चीज़ें मैं टेलीग्राम चैनल पे प्रैक्टिस सेट डाल रही हूँ, उन सारी चीज़ों को वहाँ पे देख लीजिएगा। ओके, और आपसे क्वेश्चन अलग अलग टाइप के पूछ सकता है कि जैसे क्या हो सकता है एक इंच में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो एक इंच में आपके 2.54 सेंटीमीटर होते हैं। अब आपको समझ में आया मापन से आपको क्या क्या पढ़ना है। पहले तो आपके मापन की जो दूरी की सारी इकाइयाँ होती हैं, मापन में आपके द्रव्यमान की जितनी इकाई होती है, किलोग्राम, ग्राम, ये सारी चीज़ें पढ़ लीजिए। आपको मापन में करेंसी की जितनी होती है, रुपए को कैसे पैसे मतलब ये पढ़ लीजिए। मापन में टाइम की कितनी इकाई होती है, अब अगर आपको सेकंड में बदलना है, अगर आपको घंटा में बदलना है, अगर आपको मिनट को सेकंड में बदलना है, मिनट को घंटे में बदलना है, कैसे बदलना है, तो आपको इस टॉपिक में क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले आपको टाइम की सारी इकाइयाँ पढ़ लेनी है, इसके बाद आपको डिस्टेंस की सारी इकाइयाँ पढ़ लेनी है, इसके बाद आपको मॉस की द्रव्यमान की सारी इकाइयाँ पढ़ लेनी है। ओके, इसके बाद आपको कॉइन्स, कॉइन्स जो होते हैं आपकी करेंसी होती है, उससे सारी इकाइयाँ पढ़ लेनी है। क्लियर हो गया? कोई भी दिक्कत हो तो आप उसे कमेंट द्वारा पूछ सकते हैं। अब आगे देखिए, अब जैसे कह रहे हैं मेरे कक्षा का श्यामपट्ट कितने सेंटीमीटर लंबा है, तो आपको पता है अब श्यामपट्ट का मापन आप किलोमीटर में तो नहीं करेंगे, कम से कम बेसिक आपको ये तो आइडिया होगा ना किस दूरी का मापन कैसे करते हैं। अब जैसे मान लीजिए दूरी मापन की सबसे बड़ी इकाई क्या होती है, पारसेक क्या होता है, पारसेक क्या होता है, खगोलीय दूरी मापन की इकाई होती है। एक पारसेक बराबर कितने प्रकाश वर्ष होता है, तो एक पारसेक बराबर 9.26 प्रकाश वर्ष होता है। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। क्लियर हो क्या? अब आगे देखते हैं। नेक्स्ट है आपका नंबर्स। नंबर्स आपका एक यूनिट भी दिया हुआ है। नंबर्स कैसे कर सकते हैं, नंबर में किस तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। जैसे आप पहले इमेज देखिए, इसमें क्या किया गया, उसने 45 दिखाया है। तो 45 कैसे दिखाया उसने, ये 10-10 के बंडल, तो 10 क्या हो गया, दहाई हो गया, ये 10 का 20 हो गया, ये 30 हो गया, ये 40, 40 उसने कंप्लीट कर दी। उसके बाद इसने क्या कर दिया, 5 ऐसे कर दिया, तो क्या बना दिया इसने, 45। तो आपको उनके डिजिट पता होना चाहिए, वंस क्या होता है, टेंस क्या होता है, हंड्रेड क्या होता है, थाउजेंड क्या होता है, कम से कम इतनी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि इनसे आपके दो थ्री क्वेश्चन पूछेगा।
एक आपका प्लेस वैल्यू से क्वेश्चन पूछता है, दूसरा आपका एक आपका प्लेस वैल्यू से पूछेगा, दूसरा आपका फेस वैल्यू से, मतलब स्थानीय मान से क्वेश्चन पूछता है और जाति मान से क्वेश्चन पूछता है। इनका लेवल थोड़ा सा हार्ड कर देगा, लेकिन इन टॉपिक से क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। जो जाति मान होता है, जाति मान हमेशा वही मान होता है। जैसे आपसे पूछ सकते हैं फाइव सिक्स सेवन सेवन में सेवन का जाति मान, तो सेवन का जाति मान क्या होगा, यही होगा। लेकिन आप पूछेगा सेवन का क्या करिए, स्थानीय मान निकालिए। अब सेवन का स्थानीय मान कैसे निकालोगे, जैसे आपको पता है सेवन यहाँ पे है तो ये वंस की होती है, ये आपकी सेवन, तो सेवन मल्टीप्लाई टेन तो कितना हो जाएगा, सेवेंटी हो जाएगा। क्लियर? ऐसे करेंगे। वंस कितना होता है, टेंस क्या होता है, आप इनके फिर अंतर पूछ सकते हैं। दो संख्याएं दे देगा, कहेगा दोनों के स्थानीय मान में क्या अंतर होगा, या इस सात का स्थानीय मान व जाति मान का क्या अंतर होगा। इस तरीके से क्वेश्चन का लेवल। अब आपको डेसिमल वाले आने चाहिए, जैसे six point four five six है, अब इनका स्थानीय मान क्या होगा, इनका जाति मान क्या होगा। इस तरीके से सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व करने आने चाहिए। क्लियर हो गया, समझ में आ गया? इसके अलावा नंबर्स में क्या पूछ सकता है, जैसे आपकी प्राकृतिक संख्या क्या होती है, वे संख्याएं जो एक से प्रारंभ होती है अनंत तक जाती है, नब्बे पंचानवे, ये सारी संख्या प्राकृतिक संख्या होती है। प्राकृतिक संख्या के अंतर्गत आपका जीरो शामिल नहीं होता है। क्लियर हो गया? फिर आपके पूर्ण संख्या क्या होती है, पूर्ण संख्या में जीरो शामिल होते हैं, जीरो, एक, दो, तीन, चार, ये सब संख्या होती है, पूर्ण संख्या होती है। क्लियर हो गया? और फिर कई बार आपसे पूछ लेता है कि पूर्णांक क्या होते हैं। पूर्णांक से तात्पर्य उन संख्याओं से होता है जिसे हम नंबर लाइन में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे जीरो हो गया, इधर आप जाओगे तो कैसे minus one, minus two, minus three में पढ़ोगे, इधर जाओगे तो प्लस वन, टू, थ्री, तो ये क्या होते हैं आपके पूर्णांक होते हैं। तो पूर्णांक में क्या आता है, जैसे माइनस थ्री हो गया, माइनस टू हो गया, माइनस वन हो गया, जीरो हो गया, वन, टू, थ्री, फोर, ऐसे जो जाएंगे ये आपके क्या होते हैं, पूर्णांक होते हैं। क्लियर? सारे पॉइंट समझ में आ रहे हैं? कोई भी कंफ्यूजन हो तो पूछ सकते हैं। अभी आपको ये सारी चीज़ें बहुत ईजी लग रही होंगी, लेकिन जैसे हम एरिया वाले टॉपिक में जाएंगे, पैरामीटर वाले टॉपिक में जाएंगे, एंगल्स वाले टॉपिक में जाएंगे, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ से बहुत हेल्पफुल होंगी। जैसे आपने सीटेट में देखा होगा, क्वेश्चन नहीं पूछता था मछली को सुखा लिया इतने किलोग्राम बच्चा फिर ऐसी किया, ये क्वेश्चन भी आपके सीटेट के बुक में है जो अक्सर पूछा गया था, आपकी एनसीईआरटी में दिया हुआ है। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपको डायरेक्ट यहाँ से देखने को मिलेंगे। जैसे आपके पैरामीटर क्या होगा, आकृति क्या होगी, आयतन क्या होगा, तो किस तरीके के फिगर आपके एनसीईआरटी में बने, इससे रिलेटेड फिगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा। क्लियर हो गया? अब जैसे आपसे पूछते हैं सम संख्याएं क्या होंगी, सम संख्या क्या होती है, वह संख्या जो दो से डिवाइड हो जाए। विषम संख्या क्या होती है, वो संख्या जो दो से विभाजित ना हो, विषम संख्या होती है। ये तो आप सबको पता होगा। अभाज्य संख्या क्या होती है, अभाज्य संख्या से उस, उस संख्या से तात्पर्य जो या तो खुद से डिवाइड हो या फिर एक से डिवाइड हो। जैसे तेरह, तेरह आपकी क्या है, अभाज्य संख्या है। आपकी सत्रह, सत्रह कैसी अभाज्य संख्या है। दो, दो कैसी, दो सम अभाज्य संख्या, हमेशा ध्यान रखिएगा।
दो या तो दो स्वयं से डिवाइड होगी या एक से डिवाइड होगी। क्लियर हो गया? अब जैसे पूछ लेते हैं सही आवाज़ संख्या क्या होती है। सही आवाज़ संख्याओं से तात्पर्य उस संख्या से होता है जिसका एचसीएफ क्या होगा, एक होगा। जैसे बारह, बारह का क्या होता है, इसको अगर संख्या में तोड़ेंगे तो चार और तीन, चार और तीन का एचसीएफ क्या होगा, चार और तीन का एचसीएफ वन होगा। एचसीएफ क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जो दोनों के बीच में, जो दोनों में कॉमन होगा उसे हम एचसीएफ में रखते हैं। तो देखिए आपका सिलेबस बिल्कुल ओपन करके तो नहीं दिया, लेकिन उन्होंने देखिए नंबर्स दिया है, तो नंबर्स के अंतर्गत आपसे क्या पूछ सकते हैं, पहला तो आपसे ये जो डिजिट वाले पूछ सकते हैं, प्राकृतिक संख्या से जुड़े, पूर्ण संख्या से, पूर्णांक से, अभाज्य से, सहभाज्य से, एलसीएम एचसीएफ से क्वेश्चन पूछ सकता है। सिंप्लीफिकेशन भी इसी के अंतर्गत आएगा, जो आपके बॉडमॉस के रूल होते हैं उनसे क्वेश्चन भी इसी से आएगा। देखिए यहाँ पे मैं आपको पूरी मैथ नहीं पढ़ा रही हूँ, लेकिन वो टॉपिक बता रही हूँ। एक तो आपके माइंड क्लियर होगा और दूसरा किस तरीके से उसने क्वेश्चन पूछा। जब केवीएस ने अपना मॉक टेस्ट दिया था तो उसने किन टॉपिक से क्वेश्चन पूछा, अभी जो अभी डिपार्टमेंटल एग्जाम हुआ कहाँ से क्वेश्चन पूछा है, या केवीएस ने प्रीवियस ईयर में कहाँ से क्वेश्चन पूछा है। कुछ यूनिट तो प्रीवियस ईयर में भी सेम थी ना, जैसे नंबर्स तो इससे पहले भी 2018 के एग्जाम में भी सेम था, तो कहाँ से क्वेश्चन पूछा, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ, ताकि इतनी चीज़ें अगर आप तैयार करके जाएंगे और जितनी मैं प्रैक्टिस सेट दे रही हूँ वो लगा के जाएंगे तो आप मैथ में आराम से 15-16 नंबर तो स्कोर कर ही लेंगे। क्लियर हो गया? इसके अलावा रोमन नंबर्स, रोमन नंबर से क्वेश्चन पूछता है। वैसे आप सबको रोमन नंबर्स बनाने आते होंगे, लेकिन फिर भी कुछ हम इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। जैसे ये आपका क्या होता है, ये 5 का साइन होता है, ये कितने का साइन होता है, ये आपके 10 का साइन होता है, ये कितने का साइन होता है, ये आपके 50 का साइन होता है, ये आपके सी हंड्रेड का साइन होता है, डी कितने का साइन होता है, डी आपके 500 का साइन होता है, और 1000 का साइन क्या होता है, 1000 का साइन होता है आपका यम। क्लियर हो गया? तो इसी बात पे तुरंत आप 85 को रोमन नंबर में लिखकर 96 को रोमन नंबर में लिख के कमेंट करिए, तुरंत आप कमेंट जरूर कीजिएगा। क्लियर हो गया? अब जैसे आप मान लीजिए 25 को रोमन नंबर में लिखना है, तो 25 को आप रोमन नंबर में कैसे लिखेंगे, अभी मैंने आपको बताया 10 का क्या होता है, एक्स होता है, फिर 10 10 20 हो गया, अब कितना बचा 5, तो 5 का क्या होता है, ये हो गया, तो ये आप किसका हो गया 25 का। अब आपसे जैसे बोल लीजिए कि 101 को लिखिए, तो आपको पता है 100 का कितना होता है सी, 1 का कितना होता है ये, तो ये क्या हो गया 101 का हो गया। जैसे ये 1 का होता है, ये 2 का हो गया, ये आपका 3 का हो गया, ये आपका 4 का हो गया, ये आपका 5 का हो गया, ध्यान रखिएगा। क्लियर हो गया? इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट रूल आपको पता होना चाहिए, जैसे क्या होता है वी, एल और डी, इनकी हम कभी भी पुनरावृत्ति नहीं करते हैं, आपको पता होना चाहिए। वी किसकी वैल्यू है, वी आपकी 5 की वैल्यू है, एल किसकी वैल्यू है? एल आपकी फिफ्टी की वैल्यू है। क्लियर हो गया? डी आपकी किसकी वैल्यू है? डी आपकी फाइव हंड्रेड। इनकी कभी भी रोमन नंबर से हम पुनरावृत्ति नहीं करते। जैसे मैंने अभी आपको क्या बताया था? ट्वेंटी फाइव। अब तो ट्वेंटी फाइव को मैंने क्या लिखा था? ट्वेंटी फाइव को मैंने लिखा X X V. Twenty five को मैंने ऐसा नहीं लिखा था ना कि इनको पाँच पाँच लिखते चले जाओ, ऐसे लिखना होने को तो ये भी हो जाएगा पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, लेकिन कभी भी वी एल और डी की पुनरावृत्ति नहीं करते। इस तरीके क्वेश्चन क्या करता है, स्टेटमेंट में भी पूछ लेता है, ध्यान रखिएगा। वैसे बहुत ही छोटी चीज़ें हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें आपकी एन सी ई आर टी में भी लिखी हुई हैं। कई बार क्या होता है, क्वेश्चन सरल होता है लेकिन हम चीज़ें देखते नहीं हैं। ये जैसे पूछ लेते हैं इसमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, हम नॉट को नहीं देखते या हम कुछ चीज़ों को टीनी जो पॉइंट होते हैं उनको नहीं देखते और सिली मिस्टेक्स कर देते हैं। तो बस ये सारी चीज़ें इसीलिए कि आप कोई भी सिली मिस्टेक्स नहीं करना। जो मैं कुछ पॉइंट बोल रही हूँ, अगर कोई ऐसा पॉइंट लगे कि जो आपको क्लियर नहीं था उसको लिख लीजिएगा। क्लियर हो गया। और कोई भी अक्षर हो, कोई भी सिंबल हो, उसकी तीन बार से ज़्यादा हम पुनरावृत्ति कर ही नहीं सकते, ये आपका रूल होता है। क्लियर हो गया। इसके अलावा जैसे हम कुछ नंबर्स को बाएं तरफ लिखते हैं, कुछ को हम बाएं दाएं तरफ लिखते हैं, तो कब जोड़ते हैं कब घटाते हैं कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब जैसे कोई छोटे मान का संकेत है, बड़े मान के दाईं ओर लिखते हैं। अगर हम क्या कर रहे हैं दाईं ओर लिख रहे हैं तो क्या करेंगे, तब हम हमेशा ऐड करेंगे। लेकिन अगर अगर उसको क्या कर देते हैं बाईं ओर लिख देते हैं, अगर हमने उसको लेफ्ट साइड लिख दिया तो उसको हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। ओके, अभी जो क्वेश्चन आया था इस टॉपिक से क्वेश्चन आया था, इसलिए मैंने उसको थोड़ा सा आपको डिटेल से बता दिया। तो आप नंबर समझ चुके हैं, नंबर्स क्या होते हैं। अब इसमें जैसे पूछता है पाई, इसका क्वेश्चन तो पता नहीं केवीएस ने कितनी बार पूछा होगा। पाई कैसी संख्या है? पाई आपकी सिर्फ पाई पूछेगा तो अपरिमेय संख्या है, लेकिन अगर पाई का मान पूछेगा, पाई का मान कितना होता है बाईस बट्टा सात, ये कैसा हो जाएगा परिमेय। अच्छा बताइए परिमेय संख्या क्या होती है, अपरिमेय संख्या क्या होती है? परिमेय संख्या से तात्पर्य उस संख्या को होता है जिसको हम क्या कर सकते हैं पी बाई पी क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। जिसे हम पी का फॉर्म में ना लिख सकें वो आपके कैसे होते हैं इरेशनल या अपरिमेय नंबर होते हैं। क्लियर हो गया। ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसके अलावा जो अभी सीटेट का एग्जाम जिन बच्चों को बचा है वो सारे लोग भी देख सकते हैं क्योंकि उनकी भी बहुत हेल्पफुल होगी। क्लियर? इतने सारे पॉइंट्स आपको समझ में आए? कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट सेक्शन द्वारा पूछ लीजिए और आप जल्दी से रोमन नंबर कमेंट करके बताइए। इसके अलावा देखिए अपने चारों ओर की चीज़ों को देखो और नीचे लिखो। तो यहाँ पे आपको क्या बता रहा है, शेप्स, सॉलिड एंड शेप्स, आपके चारों ओर की क्या सॉलिड्स है, ये आपका टॉपिक दिया हुआ है। तो इसमें आपको टू डी चीज़ें क्या होती हैं, थ्री डी चीज़ें क्या होती हैं, अब आपको पता होनी चाहिए। जो आपकी थ्री डी चीज़ें होती हैं वो हमें जब सरकाने में वो चीज़ें ज़्यादा सरल होती हैं, जो आपकी टू डी चीज़ें होती हैं वो खिसकाने में ज़्यादा अच्छी होती हैं। अब जैसे मान लीजिए मैंने आपको कहा कि एक ये क्या है, वृत्त है। अब आपके पास ये गोला है, ठीक है, इसको लुढ़का के ले जाएंगे। एक आपको मैंने कहा ये आपके पास आयत है, तो आप किस चीज़ को सरकाने की कोशिश करेंगे, किस चीज़ को लुढ़काने की कोशिश करेंगे, आप बताइए। आप तुरंत बोलेंगे कि इस वृत्त को मैं क्या करूँगा, गोला को लुढ़काने की कोशिश करूँगा, इस आयत को खिसकाने की कोशिश करूँगा। तो यही क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। तो किस चीज़ को बताने की कोशिश कर रहे हैं, टू डी कौन से होते हैं, थ्री डी कौन से होते हैं। जैसे आपके कौन कौन से टू डी होते हैं, जैसे आपका क्या हो जाता है वृत्त, वृत्त कैसा होता है, टू डी के अंतर्गत आता है। लेकिन आयत कैसा होता है, आयत भी आपका टू डी होता है। आपका जैसे वर्ग होता है, वर्ग क्या होता है, वर्ग आपका टू डी होता है। कोई भी त्रिभुज होता है, त्रिभुज कैसा होता है, टू डी के अंतर्गत आता है। क्लियर हो गया। आपके चतुर्भुज कैसे होते हैं, चतुर्भुज आपके कैसे होते हैं, चतुर्भुज भी आपके किसके अंतर्गत आते हैं, टू डी के अंतर्गत। क्लियर हो गया। टू डी क्या होता है, जिसकी दो डायमेंशन होती है, लंबाई हो सकती है, चौड़ाई हो सकती है। और थ्री डी क्या होते हैं, जिनकी तीन डायमेंशंस होती है। जैसे आप ना बहुत सारी थ्री डी मूवी देखने जाते हो, चश्मा लगा के जाते हो ना, वैसे आपके सॉलिड्स होते हैं। अब आपको एक काम करना है, आप जहाँ बैठे हो आपके आसपास जितनी भी चीज़ें हैं उसमें से टू डी क्या है, थ्री डी क्या है, आपको आकृतियाँ छोड़ के, ये जो मैंने बताई इन्हें नहीं, आपके आसपास की जो चीज़ें उनकी आकृतियों को लिखना है। टू डी के एग्जाम्पल लिखिए और थ्री डी के एग्जाम्पल लिखिए। ये बेसिक चीज़ें ना आपके इंटरव्यू में बहुत हेल्प करेंगी। जैसे जो बच्चे आइसक्रीम खाते हैं, कौन किसका एग्जाम्पल है, शंकु का एग्जाम्पल है। आपकी जो बर्थडे वाली कैप होती है किसका एग्जाम्पल है, शंकु का एग्जाम्पल है। ऐसे आपके टू डी और थ्री डी के दोनों एग्जाम्पल कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। क्लियर हो क्या, इतने पॉइंट आपको समझ में आ गए। अब आपके थ्री डी कौन कौन सी आकृतियाँ होती हैं, जैसे आपका घन होता है, घन कैसा होता है, थ्री डी होता है। घनाभ, बेलन, शंकु, ये सब कैसी होती है, थ्री डी आकृतियाँ होती हैं। अब आपको क्या इनके फार्मूले भी पता होने चाहिए। घन का आयतन क्या होता है, घन का क्षेत्रफल क्या होता है, घनाभ का आयतन क्या होता है, घनाभ का क्षेत्रफल क्या होता है, बेलन क्या होता है, बेलन का आयतन क्या होता है, बेलन का क्षेत्रफल क्या होता है, बेलन का वक्र पृष्ठ क्या होता है, बेलन का वक्रीय पृष्ठ, ये सारी चीज़ें पता होंगी। अगर नहीं पता हो तो बताइएगा, मैं एक बार समझा भी दूंगी। ओके, आप क्वेश्चन का लेवल अगर मॉडरेट करना होगा तो क्या कर सकता है। अब जैसे आपका एक ये बेलन है, ठीक है, अब इस बेलन के अंतर्गत क्या कर दिया गया, इसको काट कर एक शंकु रख दिया गया। अब जैसे इसको बेलन को काट कर क्या कर दिया गया, एक शंकु रखा गया। अब क्या शंकु रख दिया गया। अब इसके बाद बचे हुए पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालिए। इस तरीके से क्वेश्चन को टफ कर सकता है। त्रिभुज की तिर्यक ऊंचाई कैसे निकालती है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करते हैं। पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, लंब square plus H square is equal to क्या होता है, आपका कर्ण का स्क्वायर होता है। ध्यान रखिएगा, ये सारे पॉइंट आपको रटे होने चाहिए। आपको ये पॉइंट समझ में आ गया।
इसके अलावा क्या होता है, इसके अलावा आपका पैटर्न, पैटर्न भी आपके एग्जाम में दिया हुआ है, ऐसा क्वेश्चन पूछेगा। मैंने सिर्फ वही पॉइंट्स उठाए हैं जो आपके टॉपिक की हैं, जो भी आपके सिलेबस में दिया हुआ है। जिस ये बहुत सरल चीज़ दिखाई गई है। अब जैसे आप ये मान लीजिए, हम किसी न किसी, जैसे हम टाइल्स होते हैं, कपड़े होते हैं, दरी होते हैं, तो हम किसी न किसी पैटर्न को तो फॉलो करते हैं ना। अब जैसे ये दिया हुआ है, ये तो बहुत छोटा सा फिगर है कि इसका बताइए सही भाग कौन सा होगा। तो आपको पता है कौन सा सही भाग होगा, जल्दी से बताइए। इसका सही भाग ये होगा, क्योंकि इसमें क्या कर रहा है, ये चार चार का एक वो बना रहा है, इसमें भी चार चार, तो इसमें एक साथ बना रहा है, इसमें क्या अलग तरीके का है, इसमें अलग तरीके का, इसमें अलग तरीके का, तो राइट कौन सा होगा ये। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकता है। अब इसके अलावा क्या कर सकता है, कोई भी अल्फ़ाबेट सीरीज से बना सकता है। अब जैसे कोई अल्फ़ाबेट सीरीज से ऑर्डर बना देगा, कोई आपके नंबर से ऑर्डर बना देगा, जैसे रैंकिंग वगैरह में आपने क्वेश्चन पढ़े होंगे। आपका वर्णमाला से क्वेश्चन पूछ सकता है, जैसे कोई भी एक फॉलो बना सकता है, जैसे A D A D E का बना रहा है तो इसने क्या कर दिया, बी और सी को गायब कर रहा है। ऐसे और भी डिफरेंट टाइप के पैटर्न बना सकते हैं। तो उस तरीके से क्वेश्चन आपको आने चाहिए। या कई बार इसी तरीके की इमेज दे देता है कि कौन सा इस कटे हुए का भाग है, इस कटे हुए बेलन के अंतर्गत कौन सा फिट होगा, इस कटिंग वर्क में क्या फिट होगा, इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। समझ में आ गया? इतने पॉइंट आपको समझ में आ गए। इसके अलावा जैसे आपके नाचती रेखाएं, अब आप बताइए रेखाओं का प्रयोग कहाँ करते हैं। जैसे ट्रैफिक पुलिस है, ये भी क्या कर रहा है, एक प्रकार की रेखाओं का प्रयोग कर रहा है, ऐसे कर रहा है, सरल रेखा बना रहा है। जब हम ऐसे करते हैं हमारी वक्र रेखा होती है, हमारी तिर्यक रेखा होती है, विभिन्न प्रकार की रेखाएं होती है। ऐसे जा रहे हैं हमारे समांतर रेखाएं होती हैं। ये इस तरीके से जो रेखाएं एक साथ चले, समान चौड़ाई पे चले, लेकिन कभी भी ना मिले, समांतर रेखाएं। ये क्या हो गई आपकी, कौन सी रेखा हो गई, लंबवत रेखा हो गई। ये आपकी सरल रेखा होती है, जो ऐसे टेढ़ी मेढ़ी जा रही, वक्र रेखाएं हो जाती हैं। क्लियर हो गया। इसके अलावा अच्छा आप क्वेश्चन दीजिए कि जैसे आप कौन सा डांस होता है जिसमें हम प्रयोग करते हैं। आप ये देखिए, ये आपके एनसीईआरटी में सेम लिखा हुआ है, भरतनाट्यम तथा ओडिसी में हम ज्यामिति का इस्तेमाल करते हैं। अब इस तरीके से क्वेश्चन अगर एग्जाम में पूछ लें या आपके इंटरव्यू में पूछे जा सकते हैं, तो आपको पता होनी चाहिए। अब बताइए भरतनाट्यम कहाँ का लोक नृत्य शास्त्रीय नृत्य है, ओडिसी कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? तुरंत कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। अच्छा बताइए इसी बात पे पिंडवानी कहाँ का है? पिंडवानी आपका छत्तीसगढ़ का है और पिंडवानी के फेमस कलाकार तीजन बाई हैं। क्लियर, ध्यान रखिएगा। इतने सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए। अब जैसे ग्रिड क्या होता है, पैटर्न के बाद इसके और चीज़ें क्या होती हैं, उसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दूसरे फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you.